नमस्कार, Radio Money9 पर आप सुन रहे हैं हमारा खास Podcast propertywala और मैं हूं आपके साथ अभिषेक गुप्ता। इकबाल उसी घर को खरीदने जा रहे हैं जिसमें वो पिछले एक साल से किराए पर रह रहे थे। सेविंग्स तोड़कर वो बयाने के लिए पैसे जुटा रहे हैं। अब केवल होम लोन लेना बाकी है। एक बैंक उन्हें सस्ती दरों पर होम लोन दे भी रहा है, लेकिन फिर भी इकबाल थोड़ा हिचकिचा रहे हैं। दरअसल इकबाल के हिचकिचाने की वजह होम लोन से जुड़ा एक किस्सा है। कुछ साल पहले इकबाल के दोस्त आमिर ने भी होम लोन लिया था। लोन चुकाने के बाद जब आमिर को घर के पेपर्स हैंडओवर करने की बारी आई तो पता चला कि बैंक वालों ने उनके कागज ही गुमा दिए हैं। आज भी आमिर इस झमेले से बाहर नहीं निकल पाया है। तो बस इकबाल को भी यही डर सता रहा था कि कहीं उनके साथ भी ऐसा ना हो जाए। लेकिन RBI के नए निर्देश से उनका यह डर अब खत्म हो गया है। दरअसल अब बैंकों ने डॉक्यूमेंट्स वापस करने में देरी की तो उन्हें हर्जाना देना होगा। RBI के नए निर्देश के मुताबिक अब होम लोन चुकाने के बाद बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को 30 दिन के अंदर ग्राहकों को प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स वापस लौटाने होंगे। ऐसा ना करने पर बैंक ग्राहक को पांच हजार रुपए प्रतिदिन मुआवजे के रूप में देगा। ये नियम bank, NBFCs, housing finance institution, asset asset reconstruction company, regional bank और कोऑपरेटिव बैंक पर लागू होंगे। आमतौर पर लोन के बदले में बैंक कोलेटरल के तौर पर प्रॉपर्टी के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स रख लेते हैं और कोई समय सीमा तय न होने से बैंक डॉक्यूमेंट्स को जारी करने में मनमानी करते हैं और इससे ग्राहक बेवजह परेशान होते हैं। इस मामले में RBI के पास कई शिकायतें और विवादों का ढेर लगा हुआ है। जून में ही RBI की एक कमेटी ने कहा था कि अगर कर्जधारक के ओरिजिनल पेपर्स बैंक खो देते हैं तो उन्हें मुआवजे के साथ साथ पेनाल्टी भी देनी होगी। वहीं हरियाणा में रहने वालों के लिए एक अच्छी खबर है। हरियाणा में रह रहे गरीबों को अब पक्का घर मिलेगा। हरियाणा सरकार ने राज्य के एक लाख गरीब परिवारों को पक्का घर देने की घोषणा की है। इसके लिए जल्द ही आवंटन प्रक्रिया शुरू की जाएगी। राज्य सरकार विभिन्न योजनाओं का लाभ पात्र नागरिकों तक पहुंचाने के लिए प्रतिबद्ध है। लाभार्थी की पहचान सुनिश्चित करने के लिए परिवार पहचान पत्र योजना भी शुरू की गई है। इससे राशन कार्ड और पेंशन जैसी सुविधाओं का वितरण सुव्यवस्थित बनाने में मदद मिलेगी। वहीं propertywala में आखिरी खबर है होम लोन से जुड़ी। होम लोन पर ब्याज दर बढ़ने से घरों की मांग प्रभावित होगी। एनारॉक के एक सर्वे में शामिल घर खरीदने की योजना बना रहे लोगों ने कहा कि अगर होम लोन की ब्याज दर बढ़कर नौ दशमलव पांच फीसदी से ज्यादा होती है तो वो घर खरीदने का फैसला टाल देंगे। सर्वे में शामिल ज्यादातर लोग थ्री बी एच के फ्लैट खरीदना चाहते हैं। पिछले डेढ़ साल में होम लोन पर ब्याज दर करीब दो दशमलव पांच फीसदी तक बढ़ चुकी है। सर्वे से पता चला है कि ऊंची महंगाई ने छियासठ फीसदी लोगों की खर्च योग्य आमदनी को प्रभावित किया है। तो आज के खास Podcast propertywala में फिलहाल इतना ही। इसे आपके लिए तैयार किया था आंचल चौधरी ने। मैं हूं आपके साथ अभिषेक गुप्ता। बाकी ऐसी ही बिजनेस और Personal Finance से जुड़ी खबरों के लिए सुनते रहिए Radio Money9 और डाउनलोड कर लीजिए हमारे Money9 ऐप को। अभी चलता हूं, नमस्कार।